जय हो karaulisarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो शिव शक्ति दरबार की। बोलो राधा रमन हरि बोल। मेरा नाम हर्षिता गोला है और आज जो हम इस वीडियो में जानेंगे कि अगर किसी की बहन या फिर बेटी का तलाक हो चुका है, वो अपने husband के साथ नहीं रहती हैं, ठीक है, वो परमानेंट परमानेंटली आप लोगों के साथ शिफ्ट हो चुके हैं और आप उन्हें अपने हवन में या अपनी जो भी आप विधि करने जा रहे हैं, वन डे हवन या नॉर्मल हवन विधि, उसमें इंक्लूड करना चाहते हैं, मतलब कि अपने DNA में रखना चाहते हैं, ठीक है। यदि वो अपने husband के साथ आगे नहीं रहने वाली हैं और नहीं रहेंगी, तलाक हो चुका है या जो भी, मतलब कि वो अलग हो चुके हैं, ठीक है, तो आप उनको किस तरह शामिल कर सकते हैं। आपको पहले दरबार जा कर के उनका जो भी आपकी बहन या बेटी है उनका DNA उनके husband से अलग करवाना पड़ेगा, ठीक है, उनके husband से अलग करवाना पड़ेगा। फिर जब उनका DNA उनके husband से अलग हो जाएगा और अगर उनकी कोई बेटी या बेटा भी है, मतलब जो आपकी बेटी मतलब जिनको भी आप अपने DNA में रखना चाह रहे हैं, अगर उनकी कोई संतान भी है तो उन उन मतलब माँ और बच्चे का दोनों का ही उनके फादर से DNA अलग कराना होगा, ठीक है, तब जा कर के आप उनको अपने DNA में रख पाएंगे। जो भी कोई दरबार रहता है ना, जब वो ब्लैक मैजिक का कार्यक्रम होता है या फिर जब पहली बार DNA ब्रेक करवाया जाता है पूरी प्रक्रिया स्टार्ट होने से पहले, तो क्या है, जो भी DNA अलग कराते हैं ना, आप उनको ये चीज़ बता दें तो वो पहले उनका DNA उनसे अलग कराएंगे, फिर आपके DNA में उनको जोड़ेंगे, ठीक है। और मैंने सारे ही डाउट्स पर आप वीडियोस बना रखे हैं, प्लीज़ आप ना पहले वीडियोस देखें। आप लोग ना डायरेक्टली क्वेश्चंस करते हैं कि ये चीज़ कैसे होगी, ये चीज़ कैसे होगी। अभी क्या है, कमेंट सेक्शन में फिर इतनी सारी बातें, इतनी बड़ी बड़ी बातें ना समझाना पॉसिबल नहीं हो पाता मेरे लिए। तो क्या है कि आप ना पहले प्लीज़ उन वीडियोस को देखें, क्योंकि वो वीडियोस बनाई ही इसलिए गई हैं कि आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ सकें, ठीक है। और जल्द ही मैं एक वीडियो बनाने वाली हूँ जिसमें कि अब जो अपडेट हुआ है दरबार के प्रोसेस में, वो कैसे क्या है, कितना क्या रुपए लगने हैं, सारी चीज़ें वो होप्स शायद आपको कल मिल जाएगी। जय बाबा।